मैं doctor Yogendra Yadav, assistant professor, college of dairy science and technology, Luas, Hisar में। हमारा ये जो प्रोजेक्ट है milk processing demonstration cum exhibition van, यानी कि दूध की चक्की, उसके पास हम हैं। और ये जो प्रोजेक्ट है ये हमने एक हिसाब से फार्मर को डोर स्टेप जो सर्विसेज देने के लिए ये स्टार्ट किया था और एच एल डी बी से स्पॉन्सर्ड ये प्रोजेक्ट है, जिसमें कि milk processing, mobile milk processing van हमने तैयार की है। उसी हिसाब से जैसे कि गांव में गेहूं के लिए आटा की चक्की आती थी, उसी कॉन्सेप्ट पे, क्योंकि डोर स्टेप पे वो सर्विस देते हैं, तो मिल्क प्रोसेसिंग का जो है कॉन्सेप्ट वो यूज़ किया है कि हम डोर स्टेप पे जाएं और फार्मर को जो दूध या दूध से बने प्रोडक्ट्स उनको बना के दिखाएं। तो इसी कॉन्सेप्ट पे हमने ये प्रोजेक्ट तैयार किया था। तो उसी में आप मैं आपको बताना चाहूँगा अंदर जो हमने इंस्ट्रूमेंट्स इसमें लगा रखे हैं, जैसे कि हमारा सेमी उस पर है इलेक्ट्रिसिटी बेस्ड, मतलब हमने सोलर कॉन्सेप्ट भी इस पर लगा रखा है। सोलर दो किलोवाट का सोलर प्लांट है और उसके साथ यदि कुछ मशीनरी हैं उसमें हमने जनरेटर के लिए भी सुविधा दे रखी है। तो मेजर जो इसमें हमने जो कंपोनेंट इसमें ऐड कर रखे हैं, that milk analyser है। जैसे मिल्क हमारे पास आया तो उसको हम एनालाइज कर सकते हैं कि क्या उसकी क्वालिटी है। उसके बाद जो हमारे पास एक्सेस मिल्क आता है तो उसके लिए बल्क मिल्क चीलर सबसे पहला कंपोनेंट है, जिसमें कि हम कूल करते हैं मिल्क को। जैसे आपको पता है बहुत पेरिशेबल प्रोडक्ट है मिल्क, तो बिलो फोर डिग्री टेम्परेचर हम उसको रखते हैं। उसके बाद जो कंपोनेंट हैं, जो प्रोडक्ट हम बना सकते हैं, जैसे खोया मशीन, खोया machine ten litre ten litre capacity में हम जैसे कि एक घंटे में इससे खोया तैयार हो सकता है। कोई भी मैनुअल कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट आपको ऑब्जर्वेशन इसमें रखना है और मशीन से वो तैयार हो जाती है। उसके आगे जो है पनीर वैट, पनीर का भी कंपोनेंट इसमें हमने रखा है, सेमी ऑटोमेटिक है, जिसमें कि पनीर से हम बना सकते हैं। उसके बाद घी वैट है। घी का जो कॉन्सेप्ट है इसमें क्रीम से घी निकालने के लिए यहाँ जो मशीन है वो इस पर है घी वैट में। तो जैसे कि क्रीम डायरेक्टली फार्मर के पास अवेलेबल नहीं हो, मिल्क जो अवेलेबल होता है उसके साथ जो क्रीम सेपरेटर हमारे पास इसमें है, तो one eighty five litre per per hour capacity का जो है उसमें, तो उससे हम पहले क्रीम निकाल सकते हैं और क्रीम से फिर घी हम इसमें बना सकते हैं। इसके साथ मल्टीपर्पज़ बर्नर हम इसमें दे रखा है। जो खोया मशीन है that is based on L P G, क्योंकि जो बॉयलर वेस्ट हम इस पर मोबाइल यूनिट पे वो नहीं लगा सकते, तो एल पी जी से वो चलती है। यदि कुछ कंपोनेंट जैसे हमें लगाना है, इसके बाद है आइसक्रीम यूनिट।
आइसक्रीम यूनिट में कुल्फ़ी वाला जो कॉन्सेप्ट हमने दिया है, जिसमें कि एक ग्राइंडर है, हमें प्रीमिक्स तैयार करके खोया मशीन में हमें थोड़ा कंसनट्रेट करके और उसके बाद ग्राइंडर से और कुल्फ़ी हम इसमें तैयार कर सकते हैं। स्टोर करने के लिए उसमें रेफ्रिजरेटर हमने इसमें प्रपोजल दिया है। सबसे बेस्ट जो इसमें कंपोनेंट हमने दिया है कि फार्मर के डोर स्टेप पे जाएं और मोबाइल यूनिट जो हमारी ये यहाँ वहाँ पे रहे तो कहीं पे भी जो डोर स्टेप पे जाएं तो एक जो इसमें ड्राइवर केबिन है, इसमें टॉयलेट वगैरह की फैसिलिटी भी है कि कहीं पे भी हम रुक सकते हैं इसमें। तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को फ़ायदा हो तो वो हमने ये प्रोजेक्ट तैयार किया था। पायलट स्केल पे सबसे पहले ये महेंद्रगढ़ में हमने इसको कम से कम छः महीने के बाद चलाया था। कोरोना काल के बाद थोड़ी सी रेस्ट्रिक्शन हुई, उसको दोबारा हम शुरू नहीं कर पाए। अभी ये हिसार में यहाँ पे है और जो कोई भी यदि और अदर ऑर्गेनाइजेशन इसको चाहते हैं तो वो भी इसमें इसको ले सकते हैं। तो जो भी जो फॉर्मेलिटीज़ हैं यूनिवर्सिटी की तरफ से पूरी करके, तो ये सारी चीज़ें इसमें ध्यान में रख के हमने बनाई है। प्रोसेसिंग यूनिट का एज सच लाइसेंस, जैसे कि यदि आपको प्रोडक्ट तैयार करने हैं तो स्टैंडर्ड के हिसाब से एफ एस एस ए आई का आपको जो लाइसेंस वो लेना पड़ेगा पैकेज प्रोडक्ट के लिए, जो कि आजकल है, तो वो एक रूटीन प्रोसीजर है, आप उसमें कर सकते हो। हमारा कॉन्सेप्ट इसमें मेन क्या है कि कई बार फार्मर के जो दिमाग में आता है कि भाई प्लांट बहुत बड़ा, उसमें इमेज उसके में आती है, तो उनको एक ओवरव्यू देना कि ये सारी यूनिट हम लगा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है सारी यूनिट हमें लगाना, एक एक यूनिट करके यदि डिमांड बेस पे किसी एरिया में खोए की डिमांड है तो वो खोए के लिए अलग से सेटअप उसका लगा सकता है। उसके लिए हम यहाँ पे ट्रेनिंग भी देते हैं कि यदि कोई स्टार्ट करना चाहता है वेंचर तो इसमें प्रोसेसिंग के साथ में हैंड्स ऑन ट्रेनिंग हम उसकी देते हैं, जिससे कि वो अपना काम शुरू कर सकता है।